Homoeo reader के यूट्यूब चैनल पर मैं डॉक्टर मिराज अंसारी आप लोगों का स्वागत करता हूँ। आज की जो मैं अपडेट लेकर आया हूँ वो होम्योपैथी फार्मासिस्ट के लिए है और ये बहुत बड़ी अपडेट है। इसको लेकर होम्योपैथी फार्मासिस्ट जो है लगातार पूछते आ रहे थे कि होम्योपैथी फार्मासिस्ट की भर्ती के लिए विज्ञापन कब आएगा, यानी कि होम्योपैथी फार्मासिस्ट के पदों पर कब भर्ती शुरू होगी या कितनी भर्ती होगी, तो उसको लेकर आज हम आपके सामने जानकारी लेकर आए हैं। उसके पहले अगर आप हमारे homeo reader के यूट्यूब चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो homeo reader के यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलिए। और अगर आप पहले से homeo reader चैनल से जुड़े हुए हैं तो homeo reader के इस यूट्यूब वीडियो को लोगों तक शेयर करिए ताकि लोगों को इस जानकारी को पता चल पाए। तो आइए शुरू करते हैं ये जानकारी। तो सबसे पहले हम बता दें कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यानी कि UPSSSC के द्वारा जो है ये विज्ञापन दिया जा रहा है, जिसमें कि होम्योपैथी बेसिक मुख्य परीक्षा या जिसको पीईटी भी बोलते हैं, उसको जो लोग 2023 में पास कर चुके हैं वही इसके लिए वही अभ्यर्थी इस फॉर्म को भर पाएंगे। तो इसमें अगर हम टोटल नंबर ऑफ पदों की बात करते हैं, अगर हम टोटल नंबर ऑफ पद की बात करते हैं तो टोटल नंबर ऑफ पद जो है तीन सौ सत्तानवे पद हैं, यानी कि 397 होम्योपैथी फार्मासिस्ट के पदों पर भर्ती होने वाली है। और चयन हेतु भारत के नागरिकों से ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। होम्योपैथी जो बेसिक मुख्य परीक्षा है वो सिर्फ और सिर्फ उनके अभ्यर्थियों को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा जो प्रारंभिक अर्हता परीक्षा यानी कि पीईटी को पास कर चुके हैं, या पीईटी के लिए वही अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं जिन्होंने पीईटी में 2023 का जो पीईटी हुआ था उसमें सम्मिलित हुए हैं। और तो कुल मिला के पीईटी इसके लिए पास करना अनिवार्य था। 2023 का जो भी पीईटी जो लोग दे चुके हैं वही इसमें ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन के लिए U P S S C dot G O V dot in पर जाना होगा। और अगर हम बात करें ऑनलाइन आवेदन की शुरुआत की तो विज्ञापन जो है वो पंद्रह छः दो हज़ार चौबीस यानी कि आज के दिन प्रकाशित हुआ है। ऑनलाइन आवेदन जो है बीस छः दो हज़ार तेईस यानी बीस जून दो हज़ार चौबीस से शुरू होगा। और ऑनलाइन आवेदन की शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि जो है वो 19 जुलाई यानी कि 19 जुलाई 2024 होगा। और अगर आप कोई भी शुल्क समावेद समायोजन और आवेदन में संशोधन करना चाहते हैं, यानी कि आवेदन में कोई भी गलती रह गई है उसको संशोधन करना चाहते हैं तो छब्बीस सात यानी छब्बीस जुलाई 2024 तक आप कर सकते हैं। तो कुल मिला के कुल जो पदों की संख्या है वो तीन सौ सत्तानवे है। और आवेदन की अगर हम प्रक्रिया की बात करें तो आपको U P S S C S S S C dot G O V dot in पर जाना होगा। वहाँ पर जाके आप जो है लाइव एडवर्टाइजमेंट सेगमेंट में जब जाएंगे तो आप वहाँ पर विज्ञापन को देख सकते हैं। फिर ऑनलाइन जो भी आवेदन की प्रक्रिया है आप उसके तहत इसमें ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए जनरली जो है जो जो विवरण है वो सब इसमें दिया गया है। इसको मैं आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा, जहाँ से आप इसको ले सकते हैं और पूरी जानकारी आप पढ़ सकते हैं। अभी मैं आपको ये बता दूं कि आवेदन जो शुल्क रहेगा वो पच्चीस रुपये रहेगा। आरक्षित के लिए, अन्य पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के लिए जो भी आवेदन शुल्क है वो इस तरह से है। अब उसके बाद आपको जब भी जब आप फॉर्म भर लेंगे तो इसका प्रिंट आउट रख लीजिए। प्रिंट आउट जो भी रहेगा वो जब आपके अभिलेखों का परीक्षण किया जाएगा तो उस समय आपको इस फॉर्म की एक प्रिंट आउट की फ़ोटोकॉपी भी जमा करनी रहेगी। आवेदन में संशोधन मैंने बताया कि छब्बीस सात दो हज़ार चौबीस तक कर सकते हैं। उसके अलावा पदों का विवरण की अगर हम बात करें तो जो टोटल पद हैं वो तीन सौ सत्तानवे है, जिसमें कि वन सिक्सटी वन पद जो है अनारक्षित, अनुसूचित जाति के लिए तिरासी, अनुसूचित जनजाति के लिए जो है सात और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए एक सौ सात और आर्थिक रूप से जो कमज़ोर यानी ई डब्ल्यू एस कैटेगरी है उनके लिए थर्टी नाइन है। कुल पद थ्री नाइन्टी सेवन पद हैं। ये अस्थाई और अस्थाई दो साल के लिए आपको प्रोबेशन पीरियड होता है, उसके बाद आप अस्थाई कर दिए जाते हैं। तो कुल मिला के अगर देखें तो स्वतंत्रता संग्राम सेनानी आश्रित के लिए भी सात पद आपको देखने को मिल रहे हैं। अब इसके लिए जो योग्यता है, योग्यता की अगर हम बात करें तो वही लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने गणित या जीव विज्ञान समूह से बारहवीं पास करी हो और उसके बाद दो वर्ष का जो होम्योपैथी फार्मासिस्ट का कोर्स है वो उन्होंने किया हो, तो वो जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए जो आवश्यक शर्त है वो ये है कि आपका registration homeopathy medicine board Uttar Pradesh में होना अनिवार्य है। यानी जिन लोगों का registration homeopathy medicine board Uttar Pradesh में हुआ है वही इस फॉर्म को जो है भर सकते हैं। अधिकतम आयु की अगर हम बात करें तो चालीस साल की आयु कम से कम उससे कम हो।
तो आप भर सकते हैं। इकतीस से चालीस साल, चालीस साल से ऊपर वाले नहीं भर सकते हैं। और अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य श्रेणियों के लिए जो सरकार के समय, सरकार के द्वारा समय समय पर आय के लिए रिलैक्सेशन की जाता है, वो रिलैक्सेशन इसमें भी मान्य होगा। यानी कि तीन साल ओबीसी के लिए होता है, पाँच साल एसटी एससी के लिए होता है, तो वो सभी चीज़ें इनके लिए मान्य होगा। आपको बता दें अंतिम तिथि इसकी जो है फॉर्म भरने की जो अंतिम तिथि है वो आपको हम जानकारी के लिए बता देते हैं कि वो जो है उन्नीस सात है। उन्नीस सात दो हज़ार चौबीस तक आप ऑनलाइन जो है फॉर्म भर सकते हैं। और जो है प्रारंभ जो किया जाएगा फॉर्म वो बीस छः दो हज़ार चौबीस से किया जाएगा। टोटल तीन सौ सत्तानवे पद हैं और दो वर्ष का होम्योपैथी जो फार्मासिस्ट का कोर्स होता है, बी फार्मा होता है होम्योपैथी का, वो आपका किया होना चाहिए। डी फार्मा और डी फार्मासिस्ट होते हैं वो किया रहना चाहिए। और साथ में आपका homeopathy medicine board Uttar Pradesh में रजिस्ट्रेशन होना अनिवार्य है। तो ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा। और जो भी लोग जो फार्मासिस्ट होम्योपैथी फार्मासिस्ट की तैयारी कर रहे हैं उन सभी लोगों को होम्योपैथी homeo reader की तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। homoeo reader देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।